इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे HINDALCO Industries के बारे में, जिसने कि क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी पब्लिश कर दिया। तो चलिए देखते हैं HINDALCO के नंबर्स कैसे रहे। तो कंपनी की बीओडी के आउटकम की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ अपॉइंटमेंट देखने को मिल रही है, उसके अलावा फाइनेंशियल रिजल्ट्स की announcement along with the limited review reports. तो डिविडेंड बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई न्यूज़ नहीं है। तो चलिए देखते हैं HINDALCO के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारी अर्निंग करोड़ में है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही टाइम्स अपडेट आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। क्वार्टर वन की अर्निंग्स है, फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा है। तो पहले बात करते हैं सीधा टोटल इनकम की, जो कि 53,000 करोड़ से 57 पे आ गई, क्वार्टरली 56 से 57 पे। तो इस बार की टोटल इनकम काफ़ी अच्छी ग्रो हुई है क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। बट मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो रिवेन्यू को लेकर अनुमान था वो 56,236 करोड़ का था, जो कि इस बार रिवेन्यू 57 पे। तो बिल्कुल मार्केट एस्टिमेट को बीट किया और इस बार ग्रोथ दोनों जगह है। देन एक्सपेंसेस की अगर बात करें खर्चों की, तो 50,000 से 52 पे आ गए ईयरली और 52 से 52 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो क्यू ऑन क्यू भी थोड़े से खर्चे बढ़े और ईयरली बेसिस पे भी एक्सपेंसेस बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 2400 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 3074 पे आ गया और क्वार्टर फोर में 3100 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 3074 पे आ गया। तो ईयरली बेसिस पे तो काफ़ी अच्छे नंबर्स है, but Q on Q basis पे थोड़ा सा डिप देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर आप मार्केट एक्सपेक्टेशंस की बात करेंगे तो मार्केट की जो उम्मीदें थी प्रॉफिट को लेके वो 3428 करोड़ की थी, जो कि अगर आप देखेंगे हमें बिल्कुल वो मिस होती हुई देखने को मिल रही। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से प्रॉफिट बिल्कुल भी नहीं है, बट ईयरली बेसिस पे एक अच्छी ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा डिप देखने को इस बार बिल्कुल मिल रहा है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में ईयरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 11.05 से 13.84 पे आ गया। क्वार्टरली प्रॉफिट डाउन है तो 14.29 से 13.84 पे। मार्केट के रिएक्शन की बात करें तो देख सकते हैं आप ड्यूरिंग मार्केट आवर्स अनाउंसमेंट हुई तो फिलहाल एक नॉमिनल सा नेगेटिव रिएक्शन है 0.93% का, बट अगर आप देखेंगे तो मार्केट एस्टिमेट को numbers in terms of profit beat नहीं कर पाए, तो हो सकता है इस बेसिस पर और गिरावट हो सकती है। तो आपके पास HINDALCO के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।